नमस्कार, साधना न्यूज के खास कार्यक्रम cross fire में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हमारे साथ हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री और मीडिया प्रभारी मुकेश नायक जी। नायक जी, विधानसभा चुनाव बिल्कुल नजदीक हैं, क्या लगता है आपको कौन-कौन से मुद्दे इस बार प्रमुख रहने वाले हैं?
देखिए, मुद्दों की हमारे पास कोई कमी नहीं है। इनके 10 साल के शासन में भौतिक लक्ष्य, कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति, बीजेपी के नेताओं का, इनके अनुषांगिक संगठनों में बैठे लोगों का, इनके मंत्रियों का, विधायकों का, मंडी कमेटी के अध्यक्षों का, नगर पालिका, नगर निगम, नगर पंचायत के अध्यक्षों का, जनता के साथ जो व्यवहार रहा है वो हमारे प्रमुख मुद्दे होंगे। हम पूरे मध्य प्रदेश का चुनाव भ्रष्टाचार, कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति, बीजेपी के नेताओं का व्यवहार, इस पर फोकस करेंगे। स्थानीय मुद्दों पर लड़ेंगे हम चुनाव। पूरे प्रदेश भर में जहां तक भौतिक लक्ष्यों का प्रश्न है, अभी बारिश में सारी पोल खुल गई। 16,000 किलोमीटर सड़कें मध्य प्रदेश में बनी और उसमें से 12,000 किलोमीटर सड़कें टूट गई। ये बीजेपी ने खुद स्वीकार किया है, इस सरकार ने स्वीकार किया है। पहली बारिश में बड़े-बड़े सिंचाई परियोजना के बांध उड़ गए तिनके की तरह। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जब विधानसभा में यह प्रश्न पूछा कि करोड़ों रुपए की लागत के बांध टूट गए, तो जयंत मलैया जो सिंचाई मंत्री हैं, उन्होंने विधानसभा में कहा कि अधिक उत्साह के कारण ये बांध बने थे, इसलिए टूट गए। मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि अधिक उत्साह टूटने का कारण है या करप्शन कारण है? भ्रष्टाचार, गुणवत्ता की कमी, क्वालिटी ऑफ वर्क में कमी, ये बुनियादी कारण है सिंचाई परियोजनाओं से बने बांधों को टूटने का।
पर वो तो कहते हैं विकास बहुत हुआ है, कांग्रेस के 10 साल के शासनकाल की तुलना में उनका 10 साल का शासनकाल देखा जाए तो बहुत चेंज है।
विकास नेताओं का जितना हुआ उसकी तुलना में जनता का विकास कम हुआ। ये जानकर आपको हैरानी होगी कि पिछले 45-50 सालों में जितना बजट, ये जितना पैसा विकास के लिए नहीं था, उतना इन 9 साल 10 सालों के लिए सरकार को मिला है। पिछले 3 सालों में केंद्र सरकार से 35,000 करोड़ रुपए की मदद राज्य शासन को भौतिक लक्ष्यों के लिए, सामाजिक उत्थान के लिए और अलग-अलग क्षेत्रों में चल रही योजनाओं के लिए मिला है। 35,000 करोड़ इस धनराशि का दुरुपयोग हुआ है। मैं अभी आगे आपको अलग-अलग योजनाओं में कितना कितना पैसा पिछले 3 वर्षों में राज्य सरकार को मिला है उसकी जानकारी दूंगा। मैं ये कहना चाहता हूं कि जितना बीजेपी के नेताओं को मिला उसकी तुलना में जनता को बहुत कम मिला। ये अपने शादी और ब्याह में 50-50 लाख के होर्डिंग्स बना के टांग रहे, ये पैसा आ कहां से रहा है? एक एक नेता अपने जिलों में भागवत करता है, एक एक करोड़ रुपए खर्च करता है।
मुझे ऐसा लगता है कि जब भी बीजेपी के कार्यकर्ताओं या नेताओं को थोड़ी बहुत पैसे की तंगी आती है तो किसी भागवत की घोषणा कर देते हैं या जन्मदिन की घोषणा कर देते हैं। ये इनका दूसरे तरीके का रोजगार उन्मुखी कार्यक्रम और अभियान है जिसके तहत ये चंदे की उगाही करते हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे कि पिछले नौ वर्षों में बीजेपी के चंदाबाज नेताओं से व्यापारी, अधिकारी और थोड़ा बहुत पैसा भी समाज में जिन लोगों के पास है वो इतने परेशान हैं। हर चौ चौथे रोज बीजेपी का कोई ना कोई नेता या कार्यकर्ता खड़ा हो जाता कि हमें चंदा दो। ये हाल है मध्य प्रदेश में बीजेपी का।
मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें, बीजेपी की तुलना में कांग्रेस में गुटबाजी कुछ ज्यादा दिखाई देती है, ऐसा बीजेपी का आरोप है।
गुटबाजी तो बीजेपी में है। कल सुरेंद्र पटवा जी ने कहा कल कि सुषमा स्वराज को प्रधानमंत्री बनना चाहिए। शत्रुघ्न सिन्हा ने तीन दिन पहले कहा लाल कृष्ण आडवाणी को प्रधानमंत्री बनना चाहिए। इनके यहाँ कोई भी खड़ा हो जाता और कहता कि हमारा ये लीडर है, हमारा ये लीडर है, हमारा ये लीडर है। पूरी पार्टी का कोई एक सुर नहीं है। इस पार्टी में आप मुझे बताइए कि हमारे लीडरशिप को लेके कोई डिस्प्यूट है क्या? इस पार्टी का एक ही नेता है, सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी, हमारे युवा पीढ़ी के नेता। हमारे यहाँ कोई गुटबाजी नहीं है।
बीजेपी जो बात करती है कि वो आपकी पार्टी से थोड़ा सा अलग है, उनका जो चाल चरित्र और चेहरा है वो आपकी पार्टी से बेहतर है।
आप तो खुद देख रहे हैं, पूरे प्रदेश और देश की जनता देख रही है। इनकी चाल क्या है? एक दिशा में आडवाणी जी जा रहे हैं, एक दिशा में मोदी जी जा रहे हैं, एक दिशा में सुषमा स्वराज जा रही हैं, एक दिशा में शिवराज सिंह चौहान जा रहे हैं। एक रथ में अगर छह घोड़े जुटे हुए हैं तो इनकी परंपरा रही है कांग्रेस विरोधी दलों की कि वो छह दिशाओं में भागते हैं, दसों दिशाओं में अलग अलग भागते हैं। इनकी ये चाल है। और चेहरा पहली बार बीजेपी ने मुखौटे को उतारा है और अपना असली चेहरा देश की जनता के सामने रखा है मोदी के रूप में। अब मोदी ये कहते हैं कि हम इस देश में हिंदू राष्ट्रवाद चाहते हैं। मैं मुकेश नायक, मैं भी हिंदू हूं, इस पर मुझे बेहद गर्व है। मैं अपने ग्रंथ पढ़ता हूं, अपनी ऋषि परंपरा को मानता हूं, प्रार्थना करता हूं, अपने ईश्वर को मानता हूं और मुझे उस पर पूरी श्रद्धा और विश्वास है। लेकिन मैं कहने लगूं कि मैं इस देश में हिंदू राष्ट्र चाहता हूं, कल के रोज कोई मुसलमान कहने लगे मैं इस देश में मुस्लिम राष्ट्र चाहता हूं, कल के रोज कोई ईसाई खड़ा हो जाए कहे हम ईसाई राष्ट्र इस देश में चाहते हैं, कल के रोज कोई सिख चंडीगढ़ में खड़ा हो जाए कहे कि हम इस देश में सिख राष्ट्रवाद चाहते हैं। ये राष्ट्रवाद की कैसी परिभाषा है? राष्ट्रवाद का मतलब है कि पूरे देश की जनता को जो शासन करे, अपनी प्रजा अपने बच्चों जैसा माने, उसका संरक्षण संवर्धन करे, उसको प्राणतुल्य माने, उसकी रक्षा करे, उसको भोजन दे, उसको रोजगार दे, उसके विकास में सहायक बने, समाज में तैयार होने वाले अवसर सब लोगों के लिए बराबरी से हों और शासन और सत्ता में बैठा आदमी राजधर्म का पालन करे। ये ये राष्ट्रीयता है। ये कैसा राष्ट्रवाद है? ये कैसी राष्ट्रवाद की परिभाषा है जो ये लोग इस देश में बनाना चाहते हैं? ये दुनिया का लोकतंत्र का सबसे बड़ा घर हमारा देश, जहाँ हर व्यक्ति के लिए डेमोक्रेटिक स्पेस है, बोलने की आजादी है, विकसित होने की आजादी है। इस देश में एक ऐसा उदार, सहिष्णु और पूरे देश की जनता की पीड़ा से जिसका हृदय पिघले, ऐसे नेता की जरूरत है। इस तरह के राष्ट्रवाद से देश को कोई फायदा नहीं होगा।
मोदी वर्सेस अगर राहुल की बात करें तो आप कहाँ पाते हैं राहुल गांधी जी को मोदी की तुलना में?
मोदी जी ऐसे नेता हैं जिनकी स्वीकृति पार्टी के अंदर नहीं है, अपने दल के अंदर ही जो निर्विवाद नेता नहीं है, सर्वमान्य नेता नहीं है। प्रचार समिति की जब वो अध्यक्ष बने तो आडवाणी जी ने इस्तीफा दे दिया और कहा क्या अब ये पार्टी दीनदयाल उपाध्याय, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, नानाजी देशमुख और अटल बिहारी वाजपेयी की पार्टी नहीं रही। इसका अर्थ क्या है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल उपाध्याय बीजेपी में विचारधारा के प्रतीक माने जाते रहे हैं।
हम्म।
नानाजी देशमुख सेवा के प्रतीक माने जाते रहे बीजेपी के अंदर। अटल बिहारी वाजपेयी उदारता और सहिष्णुता के प्रतीक माने जाते हैं। आडवाणी जी का ये कहना कि ये सब नहीं रहे, इसका अर्थ ये है कि उनकी जगह मोदी ने ले ली और इस पार्टी में ना सेवा रही, ना सहिष्णुता रही, ना विचारधारा रही।
कांग्रेस डरी तो नहीं है कहीं मोदी से?
हम क्यों डरेंगे? अभी बात चल रही है मोदी जी और राहुल गांधी की। इस विषय को मैं कंप्लीट करना चाहता हूं। एक नेता की अपने पार्टी में स्वीकृति नहीं है, वो अपनी पार्टी का निर्विवाद नेता नहीं है। दूसरा, एक ऐसा नेता जो अभी प्रधानमंत्री बन सकता है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश, सवा सौ करोड़ की आबादी का देश, उसके प्रधानमंत्री बनने से कोई नेता मना करे, ये त्याग किसी दूसरे राजनीतिक दलों में है? यही अंतर है मोदी जी में और राहुल गांधी में कि एक व्यक्ति अभी प्रधानमंत्री बन सकता है लेकिन बनने के लिए मना कर रहा है, दूसरे नेता एक शेख चिल्ली की तरह कल्पना कर रहे हैं कि इस देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे। अरे इन्हें बना कौन रहा है प्रधानमंत्री?
त्याग, तपस्या और बलिदान, ये नारा बीजेपी के पास आ गया और नेता आपके पास हैं, ये कहना चाह रहे हैं आप?
देखिए, बीजेपी में तो त्याग नाम की कोई चीज नहीं है। इनका क्या त्याग है, क्या योगदान है इनका? पूरी लोकतांत्रिक संस्थाएं भारत में कांग्रेस ने बनाई। उन्नीस सौ इक्यावन और बावन के बाद पंचवर्षीय योजनाएं बनाई। जितने भी एक्ट भारत में हैं, जितने भी अधिनियम कानून भारत में हैं, वो सब कांग्रेस के बनाए हुए हैं। नगर पालिका, ग्राम पंचायत का स्वरूप, नगर पालिकाओं का स्वरूप, मंडी कमेटी के चुनाव, जितनी भी लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं पूरे भारतवर्ष में, सहकारी आंदोलन की संस्थाएं, भूमि विकास बैंक, सहकारी बैंक, ये सब कांग्रेस ने बनाई। बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, राजे महाराजाओं की प्रिवी पर समाप्त किए। और आज देश में जो, जो, जो फूड सिक्योरिटी बिल कांग्रेस ने लाया है, ये तो देश की इक्यासी करोड़ जनता के लिए है।
पर मध्य प्रदेश में ये पहले ही लागू हो गया एक जून से, और आपके केंद्र ने जो है इसको बाद में अध्यादेश लाए हैं।
फूड सिक्योरिटी बिल अध्यादेश आया, उसके एक महीने पहले मुख्यमंत्री जी ने अपने नए बिल की घोषणा कर दी। मैं बताऊं आपको, लगभग पैंतीस हजार करोड़ रुपए पिछले तीन वर्षों में मध्य प्रदेश में विभिन्न योजनाओं के लिए केंद्र सरकार ने दिया। जो ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत सस्ता अनाज दे रहे हैं, उसका 89 परसेंट, नवासी प्रतिशत हिस्सा सरकार दे रही, केंद्र सरकार। ये 11 प्रतिशत हिस्सा उसमें जोड़ के कह रहे हैं ये हमारी योजना है। जो ये सस्ता अनाज बेच रहे हैं, मैं मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहता हूं, इसके लिए प्रति क्विंटल जो समर्थन मूल्य है वो कितना है और किसने दिया है? केंद्र सरकार पूरा पैसा दे रही है। ये तो जो अनाज खरीद रहे हैं उसका ना भंडारण कर पा रहे हैं, पूरा अनाज सड़ रहा है, फफूंद लगा हुआ गेहूं बाल। आप, आपने सुना कल इनके अधिकारियों ने बयान दिया कि जैसा तुम गेहूं दोगे हम वैसे ही मध्यान्ह भोजन में रोटी बना के न देंगे। इनका गेहूं मैदानों में रखा हुआ सड़ रहा है।
बोनस तो देते हैं ये किसानों को,
कितना पर क्विंटल कितना बोनस देते हैं?
डेढ़ सौ रुपए तक दे देते हैं।
केंद्र सरकार तेरह सौ बीस रुपए पर क्विंटल देती है और ये डेढ़ सौ रुपए दे देते हैं। तेरह सौ पचास रुपए केंद्र सरकार देती है, डेढ़ सौ रुपए मध्य प्रदेश की सरकार देती है एक क्विंटल पर। और ये कहते हैं कि ये हमारी योजना है। जिसने तेरह सौ पचास रुपए दिए ये उसकी योजना नहीं है।
पर इनका कहना यह भी है कि साहब केंद्र कोई एहसान नहीं कर रहा है, यहाँ से जो टैक्स के रूप में राशि जाती है उसी को वो अनुदान में या।
हम कहां कह रहे हैं कि केंद्र कोई इसमें एहसान कर रहा है? हम ये कहां कह रहे हैं? हम तो ये कह रहे हैं कि केंद्र सरकार से जो पैसा मिलता है आप उसका सदुपयोग करिए। आप इनके सार्वजनिक वितरण प्रणाली की क्या स्थिति है? इनकी राशन की दुकानें समय पर नहीं खुलती हैं। अपने कार्यकर्ताओं को, अपनी समितियों को इन्होंने राशन की दुकानें दे रखी हैं। गोडाउन से दुकान के दरवाजे तक अनाज नहीं आता है, रास्ते में बिचौली उसको लेकर उड़ जाते हैं। मिट्टी का तेल सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों से बंटता नहीं है। पूरे प्रदेश में जितनी खराब हालत सार्वजनिक वितरण प्रणाली की मध्य प्रदेश में है, पूरे भारत में कहीं नहीं होगी। मैं उदाहरण देना चाहूंगा, हमारे बुंदेलखंड के बहुत गांव ऐसे हैं जहां गांव के लोग मजदूरी करने के लिए पलायन कर जाते हैं। जब वो चार महीने तीन महीने के लिए बाहर चले जाते हैं, उसके पहले बिचौली आते हैं, दो तीन सौ रुपए उनको देते हैं, उनका कार्ड गिरवी रख लेते हैं और तीन से चार महीने का साल में राशन वो आहरण करते हैं, सस्ते दामों पर देते हैं और महंगे दामों पर बेचते हैं। वही का वही अनाज सर्कुलेशन में आता है, वही का वही अनाज। इतना करप्शन है सार्वजनिक वितरण प्रणाली में। नेताओं की भागवतें, नेताओं के भंडारे, नेताओं के जन्मदिन का भोजन राशन की दुकानों से हो रहा, चल रहा।
बुंदेलखंड पैकेज की बात करें तो केंद्र ने काफी कुछ पैसा दिया, आप चूंकि उस क्षेत्र से भी आते हैं, क्या आपको लगता है कितना काम हुआ उस क्षेत्र में?
बुंदेलखंड की जनता इन्हें कभी क्षमा नहीं करेगी। इस भारतवर्ष का सबसे गरीब अंचल, चार हजार करोड़ की धनराशि वहां पर आई।
उसका दुरुपयोग हो गया। आपको पता है, मुरमुठू नाम का बाँध पहले ही पानी के झोंके में बह गया। अभी मैंने कहा कि करोड़ों रुपए की लागत से बना हुआ बाँध बह गया और मंत्री जी कह रहे हैं कि अधिक उत्साह में बाँध बनाया इसलिए बह गया। ये कोई उत्तर है विधानसभा में देने का? ये कोई अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक मंत्री की? ऐसे निर्लज्ज मंत्री जो जनता के, गरीब जनता के, धरती के रंग जैसे किसानों के पैसे का दुरुपयोग कर रहे हैं, इन्हें कभी जनता को जनता को इन्हें माफ नहीं करना चाहिए।
बीजेपी ये भी कहती है कि साहब जितना विकास पिछले दस सालों में बीजेपी शासनकाल में हुआ उतना कांग्रेस शासनकाल में नहीं हुआ था, तो वो तुलनात्मक रूप से जो आंकड़े रखते हैं वो कई गुना ज्यादा होते हैं।
पिछले दस सालों में जितने पैसे, चाहे वो कांग्रेस शासित राज्य हो चाहे बीजेपी शासित राज्य हो, पिछले दस साल में जितने पैसे पूरे देश में राज्यों को मिले हैं, पचास सालों में नहीं मिले। मैंने पहले कहा, मैं जब पहली बार विधायक बना उन्नीस सौ पचासी में, तो पहली वार्षिक योजना अट्ठाईस सौ करोड़ की थी। पूरे राज्य के लिए एस्टेब्लिशमेंट का भी खर्च उसमें शामिल था, रखरखाव का, प्रबंधन का, वेतन का, और विकास और भौतिक लक्ष्यों का भी बजट उसमें शामिल था। एक वर्ष की योजना अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए। और मैं बताऊं अभी आपको, पिछले तीन वर्षों में महात्मा गांधी जो राज्य गारंटी योजना है, इसके लिए नौ हजार तिरपन करोड़ बावन लाख रुपए के केंद्र सरकार से मिले हैं तीन वर्षों में। चार हजार नौ सौ रुपए सर्व शिक्षा अभियान के लिए मिले हैं तीन, तीन वर्षों में। मध्यान्ह भोजन के लिए इकतीस सौ पैंतालीस करोड़ रुपए मिले हैं। अगर आप पूरे जो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री सड़क योजना है, इंदिरा आवास योजना है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है, त्वरित ग्रामीण जल आपूर्ति कार्यक्रम है, और आईसीडीएस में हमारी बिजली के लिए, बागवानी के लिए, कृषि के विकास के लिए और आधुनिक ढंग से खेती करने के लिए, इन सारी योजनाओं को मिला दिया जाए तो पैंतीस हजार करोड़ रुपए तीन वर्ष में सरकार को मिले हैं। कोई कम होते हैं? नब्बे हजार करोड़ के आसपास इस सरकार का लोन हो गया, ऋण हो गया, नब्बे हजार करोड़। पैंतीस हजार करोड़ केंद्र सरकार से मिले हैं और उसमें से इन्होंने स्कूल बनाए, सड़कें बनाई, पुल पुलियां बनाए, बाँध बनाए। उनकी क्या हालत है? एक एक स्कूटर जिन नेताओं के पास थी, पचास पचास गाड़ियाँ हैं। एक एक नेता के पास पचास पचास डंपर है, पचास पचास डंपर, दस दस जेसीबी मशीनें, रोड रोलर, पूरे ज़िले के ठेके उनके पास हैं।
बीजेपी नेता ये भी कह रहे हैं कुछ कि साहब मुख्यमंत्री की जो जन आशीर्वाद यात्रा निकल रही है उसको लेकर जो भ्रम की स्थिति फैलाई जा रही है, उन पर जो हमला करवाने की जो खबरें फैलाई जा रही हैं, ये कांग्रेस फैला रही है।
देखिए, इस पर तो हँसी आती है। प्रभात झा साहब ने जो पुराने अध्यक्ष हैं, उनको मध्य उनको बहुत गंभीरता से आजकल बीजेपी मध्य प्रदेश में ले नहीं रही है और वो फिर से उनको मालूम है कि मुख्यमंत्री शिवराज का थोड़ा सा और विश्वास अर्जित कर लें, इसके लिए उनके प्रति निष्ठा प्रकट करने के लिए अधिक उत्साह दिखा रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि माननीय शिवराज सिंह जी को खतरा है और कांग्रेसियों से है। आपको हंसी नहीं आती उनके इस बयान पर? कांग्रेस का कोई ऐसा इतिहास रहा है इस तरह का, हिंसा का, विरोधी दल के लोगों के साथ इस तरह का व्यवहार करने का? अरे हमारी तो महात्मा गांधी की पार्टी है, अहिंसा, प्रेम, करुणा, दया हमारे मुख्य आधार हैं। हमने कभी भी किसी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं किया। हमारे नेताओं के बलिदान जरूर हुए, इंदिरा जी का बलिदान हुआ, राजीव गांधी का बलिदान हुआ, महात्मा गांधी का बलिदान हुआ, लेकिन इस पार्टी के किसी भी नेता ने, किसी भी कार्यकर्ता ने इस तरह की हिंसा का ना तो हमारा कोई इतिहास है, ना हमारी कोई ऐसी विचारधारा है।
बीजेपी एक बात और कहती है कि आप बेवजह आरोप लगाते हैं, मैदान में अगर जाएं तो वहां जनता के सामने इन चीजों को नहीं रख पाते कि वाकई में कहीं बीजेपी कमजोर है या बीजेपी की सरकार कमजोर है। उनके पास जो घोषणाएं हैं, जो उनके पास कार्यक्रम है, वो ऐसे हैं जो जनता को स्ट्राइक करते हैं।
ये बीजेपी को लगता है कि जनता को कुछ पता नहीं है, जनता को सब पता है। 2006 जनवरी से शिवराज सिंह जी ने 34 पंचायतें अपने निवास पर लगाई, सरकारी खजाने से उनको भोजन कराया, अच्छा भावनात्मक भाषण दिया। परिणाम क्या आया? बहुत समय नहीं है, मैं दो पंचायतों की आपसे बात कर लूं। 34 पंचायतें लगाई हैं, किसान पंचायत लगाई, क्या कहा? कृषि उपकरणों को कर से मुक्त कर देंगे। किया?
बिजली तो दी है,
जब से उन्होंने जिस जिले में जाकर 24 घंटे बिजली देने की घोषणा की है, आप किसी भी जिले में चले जाइए, लोग कह रहे हैं पहले से ज्यादा बिजली गायब होने लगी। अभी अपने दौरे में आम सभाओं में उन्होंने माइक पर कहा, मुख्यमंत्री जी ने, भैया आपको 24 घंटे बिजली मिल रही क्या? पूरी भीड़ ने एक सुर में चिल्लाया, नहीं मिल रही, नहीं मिल रही।
पर आठ घंटे से अठारह घंटे तो हो गई।
जो दिग्विजय सिंह के शासनकाल में जिन विद्युत परियोजनाओं के एमओयू हुए थे वो समय पर प्रोडक्शन में नहीं आ पाए, आधे आधे रह गए। लेकिन जैसे ही शिवराज सिंह जी का एक कार्यकाल पूरा हुआ 5 वर्ष का, तो वो छठवें साल में बीजेपी जब पहुंची तब तक वो सारी परियोजनाएं प्रोडक्शन में आ गई। और जो इन्हें दिख रहा है और जो श्रेय ले रहे हैं कि मध्य प्रदेश में इन्होंने विद्युत का उत्पादन बढ़ाया, ये सारी परियोजनाएं आधी अधूरी, आधे आधे रास्ते तक कांग्रेस के शासन में आ चुकी थी। हम समय पर इनको पूरा नहीं कर पाए, ये हमारा दुर्भाग्य है, हमारी गलती है, इसको हम स्वीकार करते हैं। ये योजनाएं तब प्रोडक्शन में आई जब बीजेपी का शासन आ गया और इसकी इनको क्रेडिट मिल गई।
शिक्षा के क्षेत्र की बात करें, बहुत उपलब्धियां वो लोग गिनाते हैं।
मुझे एक ऐसा इन 9 वर्षों में खोला गया शिक्षा का केंद्र बता दें जिसमें मध्य प्रदेश के बाहर के बच्चे आकर एडमिशन लेते हो। मैनेजमेंट का कोई कोर्स बता दें, एमबीए हो, एमसीए हो या इंजीनियरिंग कॉलेज में नए इन्होंने प्रयोग किए हों। इनके नेता मोदी जी वहां कहते हैं कि आज तक शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नहीं हुआ और कम से कम एक मिलिट्री का इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट खोल देते जिसमें सैन्य प्रशिक्षण दिया जाता, नए शस्त्र बनाने की शिक्षा दी जाती, प्रयोगशाला होती। तो पंद्रह साल इनको भी हो गए, इन्होंने क्या किया? मध्य प्रदेश में शासकीय स्कूलों में वही एडमिशन लेता है जिसको कोई एडमिशन नहीं देता। मध्य प्रदेश में शासकीय महाविद्यालयों में आधे से ज्यादा सीटें खाली पड़ी हुई हैं, शिक्षक पढ़ाने नहीं जाते, बच्चे स्कूलों के अंदर छत्ते लगाकर बैठते हैं। इतनी बुरी हाल है शिक्षा की मध्य प्रदेश।
आपके समय पे कुछ हुआ था?
हमने एक प्राइवेट एजुकेशन का हब बनाया था मध्य प्रदेश में, एक रूपरेखा बनाई थी, लेकिन उसका इतना गैर जरूरी विस्तार हुआ उसके बाद जितनी जरूरत नहीं थी उतने इंजीनियरिंग कॉलेज खुल गए। आज मेडिकल एजुकेशन की क्या स्थिति है मध्य प्रदेश में? मेडिकल एजुकेशन की आप कितने नेफ्रोलॉजिस्ट हैं जो पढ़ाते हैं मेडिकल कॉलेजों में? यूरोलॉजिस्ट, न्यूरोफिजिशियन, न्यूरोसर्जन, हृदय रोग विशेषज्ञ और जो विषय विशेषज्ञ हैं, स्पेशलाइजेशन है जो डॉक्टरेट में, इस चिकित्सा के क्षेत्र में, उसकी फैकल्टी मेडिकल कॉलेजों में उपलब्ध नहीं है। ये बच्चे क्या तैयार करेंगे? शिक्षा की जितनी बुरी हालत मध्य प्रदेश में है पूरे भारत में कहीं नहीं है और इस सरकार की शिक्षा को सबसे कम प्राथमिकता नौ वर्षों में रही है।
आपके यहाँ मौके तो मिले आपको, परंतु जनता के बीच जाकर आपने उन आंदोलनों को सड़कों पर नहीं उतारा जिसको कहें, जिसकी वजह से पार्टी की इमेज ये बन गई कि कांग्रेस के नेता सिर्फ और सिर्फ कमरों की राजनीति करते हैं।
देखिए, ये परसेप्शन बनाई जा रही। ऐसा होता तो थोड़े समय पहले उत्तराखंड में हमारी सरकार बनी जहां बीजेपी की सरकार थी, कर्नाटका में हमारी सरकार बनी जहां बीजेपी की सरकार थी, हिमाचल प्रदेश में हमारी सरकार बनी जहां बीजेपी की सरकार थी। ये तीन बड़े राज्यों में क्यों हार गए? अब ये गुजरात, गोवा और एक राज्य छत्तीसगढ़ तक सिमट गए। इतने बड़े देश में कुल तीन राज्यों में इनकी सरकारें हैं, इनके नेता प्रधानमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं, इनके नेता गुड परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं, गवर्नेंस की बात कर रहे हैं। अगर इनकी सरकारें सेवा और विकास पर आधारित होती तो चार राज्यों में चुनाव हुए, तीन राज्यों में ये क्यों हार गए? यही इनके नेता अहंकार में भरकर ये बातें करते रहे हैं कि इन्होंने पैसे खाए हैं। जो मद आज चढ़ा हुआ है मध्य प्रदेश के नेताओं को, आप जाकर देखो, समय पर ये दफ्तर में नहीं बैठते, कॉमन आदमी से ही मिलते नहीं है, ये मिलते उसी से हैं जिससे इन्हें धंधेबाजी करना हो। कोई अनुशासन इनकी दिनचर्या में नहीं है, इनके दफ्तर समय पर नहीं खुलते। जाकर देखो कैसी अराजकता मची हुई है। इनके मंत्री दोपहर में दस पच्चीस रोटी खाने के बाद तीन घंटे सोते हैं। इनका गृह मंत्री दोपहर में चार घंटे सोता है। जब सो के उठता है तो उससे पूछा जाता है कि आपके एक थाने पर हमला हो गया, तो वो कहता हमें नहीं मालूम किस थाने पर हमला हो गया। मैं एक चैनल पर बैठा हुआ था, डिबेट चल रही थी, मुरैना में एक थाने पर हमला हो गया।
लाइव दिखाया जा रहा है टेलीविज़न पर। संवाददाता उनसे पूछ रहा है कि आपके थाने पर हमला हो गया तो उसी से पूछ रहे हैं, किस थाने पर हमला हुआ, हमें तो नहीं मालूम। ये तो इनके मंत्रियों की हालत
अफसरशाही की बात करें तो वो कितनी संजीदगी से ले रही है इनको?
है। इन पर इनको ना घोड़े की सवारी की इनके नेताओं को आदत नहीं है, इनके हाथ में लगाम ही नहीं है। ये तो सिर्फ़ घोड़े पे बैठे हैं, अब घोड़ा जहाँ चाहेगा वहीं जाएगा। इनके अधिकारी, इनकी पूरी की पूरी मिशनरी प्रशासन में बैठे अधिकारी इतने निरंकुश और स्वेच्छाचारी हैं, वो जो चाहते हैं इस प्रदेश में वो हो रहा है। और इसलिए ना तो इनकी भ्रष्टाचारी पर कोई नियंत्रण है, न समयबद्ध इनके विकास के कार्यक्रम है, न समयबद्ध और अनुशासनबद्ध इनके कार्यालय प्रशासन के कोई निर्णय है, क्योंकि नौकरशाही पर इनका कोई नियंत्रण नहीं है।
तो ये थे मुकेश नायक जी। Cross fire में आज इतना ही। अगली बार किसी नई शख्सियत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।